News 18 India.
प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी से गिरफ्तार होने के बाद झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री Hemant Soren को आज सुप्रीम कोर्ट से भी जोरदार झटका झेलने को मिला। सुप्रीम कोर्ट ने Hemant Soren की गिरफ्तारी के खिलाफ दाखिल याचिका को सुनवाई से साफ इनकार कर दिया। ये याचिका Hemant Soren की तरफ से उनकी पत्नी कल्पना सोरेन ने दाखिल की थी। सुनवाई जैसे ही शुरू हुई, तीन जजों की बेंच इस मामले की सुनवाई कर रही थी। जस्टिस संजीव खन्ना ने सुनवाई शुरू होते हुए ही कहा कि आप इस मामले में सीधा सुप्रीम कोर्ट क्यों चले आए। कोर्ट ने साफ कहा कि हाईकोर्ट के पास भी संवैधानिक अधिकार होते हैं और इस तरह के मामलों में पहले हाईकोर्ट के पास जाना चाहिए। Hemant Soren के वकीलों की तरफ से दलील दी गई कि वो एक मुख्यमंत्री हैं और उन्हें जिस तरीके से गिरफ्तार किया गया है वो उनकी सरकार को गिराने की साजिश भी है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट उनकी दलीलों से सहमत नहीं हुआ। कोर्ट ने साफ कहा कि इस मामले में अगर वो किसी एक व्यक्ति की याचिका सीधा सुप्रीम कोर्ट सुनेगा तो बाकी लोगों को कैसे इनकार कर सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट सबके लिए है, अदालतें सबके लिए होती है और अगर किसी एक व्यक्ति की याचिका को विशेष तौर पर सुना जाएगा तो वो नज़ीर बन जाएगा और सुप्रीम कोर्ट ऐसा नहीं चाहता। अगर हाई कोर्ट के पास संवैधानिक अधिकार है, वो इस तरीके की मामलों को सुन सकता है, तो पहले याचिकाकर्ता को हाई कोर्ट ही जाना चाहिए। बहुत कोशिश की Hemant Soren के वकील कपिल सिब्बल और अभिषेक मनु सिंघवी, देश के जाने माने बड़े वकील हैं, दोनों ने बहुत कोशिश की कि सुप्रीम कोर्ट इस मामले को सुन ले, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की तीन सदस्यीय बेंच इससे बिल्कुल भी सहमत नहीं दिखाई दी। आखिरकार बेंच ने कहा कि आप अपने मामले को लेकर हाईकोर्ट जाइए और हाईकोर्ट इस मामले को सुनेगा। उसके बाद Hemant Soren के वकीलों की तरफ से ये कोशिश की गई कि कोई टाइम फ्रेम तय कर दिया जाए, लेकिन कोर्ट ने कहा कि वो हाईकोर्ट के कामकाज में दखल नहीं देंगे। जाहिर बात है कि ईडी की गिरफ्तारी के बाद Hemant Soren के लिए दूसरा सबसे बड़ा झटका है, क्योंकि अपनी गिरफ्तारी को चुनौती देकर, वो भी सीधा सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देकर, वो ये कोशिश कर रहे थे कि यहाँ से अगर कोई राहत मिल जाए तो उसके बाद उनका ईडी से मुकाबला करना, ईडी से सामना करना आसान होगा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जो पहले से तय प्रक्रिया है उसके मुताबिक कहा कि पहले आप हाई कोर्ट जाइए, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट आने का अधिकार होता है। आपको याद होगा News18 इंडिया के दर्शकों को कि दिल्ली के उप मुख्यमंत्री, पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया भी इसी तरीके से गिरफ्तारी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट आए थे। तब भी सुप्रीम कोर्ट ने मामले को सीधा सुनने से इनकार कर दिया था और ये कहा था कि पहले आप हाई कोर्ट जाइए। दरअसल Hemant Soren को ईडी ने बुधवार को पूछताछ के लिए बुलाया था। उसके बाद बुधवार देर रात Hemant Soren ने अपने पद से इस्तीफा दिया और ईडी ने उन्हें गिरफ्तार भी कर लिया। कल उन्हें रांची की जिला अदालत में पेश किया गया था, जहां से उन्हें एक दिन की न्यायिक हिरासत में भेजा गया है।
आज रांची की कोर्ट ये तय करेगी कि उन्हें कितने दिन की पुलिस हिरासत में भेजा जाए, क्योंकि ईडी ने hemant soren को पुलिस हिरासत में लेने की याचिका दाखिल की थी और कल ये कहा था कि उनके खिलाफ कई संगीन आरोप हैं, जिसके कारण उनसे हिरासत में पूछताछ करना बहुत ज़रूरी है। जाहिर बात है अब hemant soren की मुश्किलें बढ़ सकती हैं, क्योंकि अब वो एक पूर्व मुख्यमंत्री हैं। झारखंड में नई सरकार भले ही उन्हीं की पार्टी की बन रही है, लेकिन hemant soren जो झारखंड मुक्ति मोर्चा के मुखिया शिबू सोरेन के बेटे हैं, पार्टी पर एकाधिकार था। अब परिवार से बाहर का व्यक्ति यानी चंपई सोरेन राज्य के मुख्यमंत्री बन रहे हैं और hemant soren के सामने बड़ी मुश्किलें हैं, क्योंकि ईडी उनसे अब पूछताछ करेगी, ईडी उन्हें पुलिस हिरासत में लेने की भी कोशिश करेगी और सुप्रीम कोर्ट से राहत मिलने का जो एक उनके पास मौका था, या ये कहा जाए कि एक उन्होंने अदालती प्रयास किया था, वो भी विफल हो गया है।